जय श्री कृष्ण। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। क्या आप जानते हैं कि raja daksh को बकरे का सिर क्यों लगाया गया? तो आइए हम आपको बताते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। जैसा कि हम इससे पहले वाले भाग में बता चुके हैं कि देवी सती ने raja daksh के अपमान करने के कारण अपना शरीर त्याग दिया था। उनके शरीर त्यागने की सूचना जब नारद जी ने शिव जी को दी और जब शिव जी ने सुना कि उनकी पत्नी साध्वी सती प्रजापति daksh द्वारा किए गए अपमान के कारण मर चुकी हैं और उनके सैनिक भी खदेड़ दिए गए हैं, तो वे अत्यधिक क्रोधित हुए। इस प्रकार क्रोध के कारण शिव जी ने अपने सिर की जटाओं में से एक लट नोच ली और उस लट को पृथ्वी पर पटक दिया। उससे आकाश के समान ऊंचा तथा तीन सूर्यों के सम्मिलित तेज के समान एक भयानक श्याम रंग का असुर उत्पन्न हुआ। उस असुर का नाम वीरभद्र था। शिव जी ने उसे आदेश दिया, तुम मेरे शरीर से उत्पन्न होने के कारण मेरे समस्त पार्षदों के प्रमुख हुए, अतः यज्ञ स्थल पर जाकर raja daksh को और उसके सैनिकों सहित मार डालो। वह श्याम पुरुष श्री भगवान का मूर्तिमंत क्रोध था और शिव के आदेशों का पालन करने हेतु उद्यत था। वह raja daksh के यज्ञ का विध्वंस करने के लिए निकल पड़ा और उसके साथ शिव जी के अनेक सैनिक उसके साथ हो लिए। वहां पहुंचकर वीरभद्र तथा और सैनिकों ने raja daksh के यज्ञ का विध्वंस कर दिया। यज्ञ के विध्वंस के बाद वीरभद्र ने raja daksh का भी सिर काट दिया। यज्ञ भूमि शमशान भूमि बन गई। वहां पर उपस्थित देवता घबरा गए। वे ब्रह्मा जी की शरण में गए। वह सब ब्रह्मा जी के पास गए। ब्रह्मा जी ने उनसे कहा कि जाकर शिव जी से क्षमा याचना करो। देवताओं के अनुग्रह करने पर ब्रह्मा जी भी देवताओं के साथ हो लिए। वहां पहुंचकर सभी देवताओं और ब्रह्मा जी ने हाथ जोड़कर शिव जी को सादर प्रणाम किया। ब्रह्मा जी ने कहा, हे शिव, आप यज्ञ का भाग पाने वाले हैं तथा फल प्रदान करने वाले हैं। दुष्ट पुरोहितों ने आपका भाग नहीं दिया, अतः आपने सर्वस्व ध्वंस कर दिया, जिससे यज्ञ अधूरा पड़ा है। अब आप जो आवश्यक हो करें और अपना उचित भाग प्राप्त करें। हे भगवान, आपकी कृपा से यज्ञ के कर्ता raja daksh को पुनः जीवन दान मिले। हे यज्ञ के विध्वंसक, कृपया आप अपना यज्ञ भाग ग्रहण करें और कृपा पूर्वक यज्ञ को पूरा होना दें। शिव जी ने कहा, हे पूज्य पिता ब्रह्मा, मैं देवताओं द्वारा किए गए अपराधों की चिंता नहीं करता।
क्योंकि ये देवता अल्पज्ञानी हैं, अतः मैं उनके अपराधों पर गंभीरता पूर्वक विचार नहीं कर रहा हूँ। मैंने तो उन्हें राह पर लाने हेतु ही दंडित किया है। शिव जी ने आगे कहा, चूंकि राजा दक्ष का शरीर सिर पहले से ही जलकर भस्म हो चुका है, अतः उसे बकरे का सिर प्राप्त होगा। जब शिव जी के निर्देशानुसार सब कुछ संपन्न हो गया तो यज्ञ में वध के निमित्त लाए गए पशु का सिर को राजा दक्ष के सिर के साथ जोड़ दिया गया। जब राजा दक्ष के सिर पर पशु का सिर लगा दिया गया तो राजा दक्ष को तुरंत ही होश आ गया और जो ही वह निद्रा से जागा तो राजा अपने समक्ष शिव जी को खड़े देखा। राजा दक्ष ने कहा, हे शिव, मैंने आपके प्रति बहुत बड़ा अपराध किया है, मुझे क्षमा कीजिए। शिव जी ने उनको क्षमा कर दिया। इस प्रकार शिव द्वारा क्षमा किए जाने पर राजा दक्ष ने ब्रह्मा की अनुमति से विद्वान साधुओं, पुरोहितों तथा अन्य व्यक्तियों के साथ पुनः यज्ञ करना प्रारंभ कर दिया और उसे संपन्न किया। आशा करते हैं कि राजा दक्ष की ये कथा आपको पसंद आई होगी। कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री कृष्ण।